इस video में दोस्तों excel की ना तीन ऐसी tips आपको सीखने को मिलने वाली हैं जिनको सीखने के बाद ना आप आज से अभी से इन tips का यूज करना जरूर शुरू कर दोगे। ये तीनों tips बहुत काम की हैं, बस आप video को लाइक कर दीजिए और जिन दोस्तों ने अभी तक ना चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशंस जरूर ऑन कर लेना। मैं हूं दीपक, आपका दोस्त। Let's begin this topic. तो सबसे पहले हम बात करते हैं ट्रिक नंबर वन की। यह है मेरे पास एक सीट जिसमें मैंने अटेंडेंस मेंटेन कर रखी है। अब अगर मुझे इस सीट को पासवर्ड से प्रोटेक्ट करना हो तो सीधा मैं जाऊंगा सीट टैब पे, राइट क्लिक करूंगा, प्रोटेक्ट सीट पे क्लिक करूंगा और यहाँ पे पासवर्ड एंटर करके ओके कर दूंगा, तो ये सीट पासवर्ड से प्रोटेक्ट हो जाएगी। इस सीट में कहीं भी हम कोई भी चेंज नहीं कर पाएंगे। बट मान लीजिए मैंने पासवर्ड इस पे लगा दिया और फिर मैं ये जो सीट है ये किसी दूसरे पर्सन के साथ शेयर करता हूं, फिर वो मेरे से कहता है कि मुझे पासवर्ड आप बता दीजिए, मुझे नेम में एडिट करना है, या मुझे, आ, यहाँ पे कोई फॉर्मूला है उसमें एडिट करना है, या मुझे यहाँ पे किसी की अटेंडेंस में एडिट करना है। ऐसे में अगर आप अपना मेन पासवर्ड उसको बता दोगे तो पूरी सीट वो अनप्रोटेक्ट कर लेगा, क्योंकि पासवर्ड उसको पता होगा, तो पासवर्ड एंटर करते ही पूरी सीट अनप्रोटेक्ट हो जाएगी। फिर सीट में कहीं भी कोई भी चेंज वो कर सकता है। ठीक है, excel में ना एक बहुत कमाल का ऑप्शन है जिससे आप अलग-अलग रेंज पे अलग-अलग पासवर्ड लगा सकते हो। इस रेंज पे अलग पासवर्ड लगा सकते हो, इस रेंज पे अलग पासवर्ड लगा सकते हो, इस रेंज पे अलग पासवर्ड लगा सकते हो। कोई भी हम MIS report बनाते हैं, कोई डैशबोर्ड बनाते हैं या कोई अच्छी अच्छी और रिपोर्ट्स हम बनाते हैं ना, उनको हम जब किसी और के साथ शेयर करते हैं तो वहां पे अलग-अलग रेंज पे अलग-अलग पासवर्ड लगाने की जरूरत हमें पड़ती है। अब ये अलग-अलग रेंज पे अलग-अलग पासवर्ड लगेगा कैसे, यही तो आपको पहली ट्रिक में समझना है। देखिए कैसे लगाएंगे। यहां पे पहली रेंज मैंने कर ली सिलेक्ट, यहां पे मुझे अलग पासवर्ड लगाना है। रेंज सेलेक्ट करने के बाद आपको जाना है रिव्यू टैब पे। यहां पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा अलाउ एडिट रेंज, इस पे करना है क्लिक। ठीक है, यहां आपको क्लिक करना है न्यू पे। न्यू पे क्लिक करने के बाद यहां पे टाइटल आ जाएगा रेंज वन, आप इसको चेंज भी कर सकते हो। ठीक है, मैं चेंज नहीं कर रहा हूं। इसके बाद यहां पे रेफरेंस आ रहा है, रेंज आ रही है, ये आपको चेंज नहीं करनी है, हमने पहले से ही सेल जो है सिलेक्ट कर रखे हैं। यहां पे इस रेंज का पासवर्ड आप क्या रखना चाहोगे वो पासवर्ड एंटर कर दीजिए। मैंने यहां पे डाल दिया ट्रिपल वन।
ओके कर दिया, कंफर्म आपको करना पड़ेगा, ट्रिपल वन फिर से डाल दीजिए, ओके कर दीजिए। तो इस रेंज पे अभी पासवर्ड लग गया है, यहाँ से इसको ओके कर देना है। अभी यहाँ पे पासवर्ड तो लग गया बट वो काम नहीं करेगा। आप यहाँ पे किसी भी सेल पे डबल क्लिक करोगे चेंज करने के लिए तो वो देखिए यहाँ पे चेंज हो रहा है, ठीक है। अभी यहाँ पे पासवर्ड लगा दिया है बट काम नहीं कर रहा है, कैसे करेगा अभी आपको आगे पता चलेगा। दूसरी रेंज मैंने कर ली सिलेक्ट इस तरह से, और फिर से हम जाएंगे अलाउ एडिट रेंज पे और यहाँ पे न्यू पे करेंगे क्लिक। इसका नेम आ गया रेंज टू, आप चेंज कर सकते हो, मैं चेंज नहीं कर रहा हूं। यहाँ पे मैं पासवर्ड डाल दूंगा इसके लिए ट्रिपल टू, कोई भी पासवर्ड आप डाल सकते हो। ओके करेंगे तो कंफर्म करना होगा, ट्रिपल टू ओके कर दिया। तो इस रेंज के लिए भी हमने पासवर्ड सेट कर दिया। अब आप यहाँ पे तीसरी रेंज के लिए भी पासवर्ड सेट कर सकते हो। तो मैं इस बार यहाँ न्यू पे क्लिक करूंगा, ठीक है, न्यू पे क्लिक करूंगा। इसके बाद यहाँ पे देखिए रेंज थ्री आ गया और यहाँ से इस रेंज को हटा के आपने ये वाली रेंज कर देनी है सिलेक्ट, रेंज कर दी सिलेक्ट। यहाँ पे इसका पासवर्ड, तो ये तीसरी रेंज है तो मैंने ट्रिपल थ्री डाल दिया, ट्रिपल थ्री ओके कर दिया, फिर से कंफर्म कर दिया, ट्रिपल थ्री ओके कर दिया। तो यहाँ पे देखिए तीनों रेंज ऐड हो गई हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आपको प्रोटेक्ट शीट पे क्लिक करना होगा, या तो आप यहाँ पे क्लिक कर लीजिए, अभी मैं इसको ओके कर देता हूं, मैंने इसको ओके कर दिया, ठीक है। या तो आप एडिट, अलाउ एडिट रेंज में जाके प्रोटेक्ट शीट ऑप्शन पे क्लिक कर लीजिए, या फिर आप रिव्यू टैब में प्रोटेक्ट शीट ऑप्शन यहाँ दे रखा है, यहाँ पे क्लिक कर लीजिए, या फिर आप शीट टैब पे राइट क्लिक कर लीजिए और यहाँ पे प्रोटेक्ट शीट का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक कर लीजिए, कहीं भी क्लिक कर लीजिए, ऑप्शन एक ही है। यहाँ पे मेन सीट का पासवर्ड अब आपको डालना है। मेन सीट का पासवर्ड मैंने डाल दिया एबीसी, ठीक है, और ओके किया, फिर कंफर्म कर दिया एबीसी, ओके कर दिया। तो अब यहाँ पे हमारा काम हो गया। अगर मैं यहाँ पे बाहर क्लिक करूंगा कहीं, देखिए यहाँ पे जो सीट है वो आपकी लॉक है, आप कहीं भी कोई चेंज नहीं कर सकते। बट अगर आप यहाँ पे डबल क्लिक करोगे तो देखिए यहाँ पे इस रेंज का पासवर्ड आपको एंटर करना होगा। पासवर्ड आपने एंटर कर दिया तो केवल इस रेंज में आप जो है एडिट कर पाओगे। इसी तरह मान लीजिए आपको यहाँ अटेंडेंस में एडिट करना है कुछ, तो आप डबल क्लिक करोगे जैसी सेल पे, तो इस रेंज का पासवर्ड आपको यहाँ पे एंटर करना होगा, आप यहाँ पे चेंज कर पाओगे। इसी तरह यहाँ पे है, ठीक है। मैंने क्या किया, यहाँ पे डबल क्लिक किया इस सेल पे, मुझे यहाँ पे चेंज करना है, तो अब इसका पासवर्ड मैंने क्या डाला था, ट्रिपल वन। तो अगर मैं ट्रिपल वन पासवर्ड यहाँ पे एंटर करूंगा, ओके करूंगा, तो यहाँ पे ये जो रेंज है वो अनलॉक हो गई है। देखिए कर्सर आ गया, आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो, ठीक है, यहाँ पे कोई भी चेंज आप कर सकते हो, बट यहाँ पे नहीं कर सकते। यहाँ पे करना है तो इस रेंज का पासवर्ड आपको एंटर करना होगा। समझ आ गया ना कैसे लगाना है। अब यहाँ पे देखिए ये रेंज अनलॉक हो गई है। अब अगर मैं सीट को बंद करके, मतलब फाइल को बंद करके दोबारा से ओपन करूंगा तो यहाँ पे पासवर्ड लगा ऑटोमेटिक मिलेगा। तो ये बहुत काम की चीज़ है। अगर आप किसी को, किसी के साथ कोई सीट शेयर कर रहे हो तो आप अलग-अलग रेंज पे अलग-अलग पासवर्ड लगा सकते हो और उसके साथ जिस रेंज का पासवर्ड आपको शेयर करना है वो आप शेयर कर सकते हो। हटाना कैसे है, पहले आप यहाँ पे राइट क्लिक करोगे, अनप्रोटेक्ट कर लीजिए सीट को। तो मेन पासवर्ड यहाँ पे था एबीसी, ओके कर देंगे तो यहाँ पे आपकी सीट अनप्रोटेक्ट हो गई है। और अलाउ एडिट रेंज पे जाके यहाँ पे तीन रेंज हमने ऐड कर रखी है, इनको आप डिलीट कर दीजिए और ओके कर दीजिए। तो यहाँ से सारे पासवर्ड हट गए हैं। ये थी ट्रिक नंबर वन। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये ट्रिक आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आपने अभी तक नहीं किया है। आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं, सत्तर परसेंट लोग ऐसे हैं जो वीडियोस तो देखते हैं बट चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं कर रखा है, तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। अब हम बात करते हैं ट्रिक नंबर टू की। ये भी एक बहुत कमाल की ट्रिक है, custom view का। व्यू टैब पे हम जाएंगे, यहाँ पे एक ऑप्शन है custom view, इसका हम बहुत मजेदार यूज करने वाले हैं जो कि MIS report और डैशबोर्ड में किया जाता है या कोई भी अच्छी अच्छी रिपोर्ट बनाने के लिए किया जाता है। आपको इसका रियल यूज नहीं पता होगा, आप देखिए इसका यूज हम कैसे करेंगे। मेरे पास ये डेटा है, item ID, date, item name, brand, region, month and sale, ठीक है। डेटा किसी भी तरह का हो सकता है। यहाँ पे मेरे पास ये बहुत सारा डेटा है, नीचे आप देखिए बहुत सारा डेटा है, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये मेरे पास काफी डेटा है। अब मैं ऊपर जाऊंगा तो टाइम लगेगा, कंट्रोल होम प्रेस कर देंगे तो हम सीधा ऊपर आ गए, ठीक है, शॉर्टकट की से। अब हम इस डेटा में अलग-अलग रिपोर्ट बना के custom view में ऐड कर सकते हैं। देखिए कैसे। पहले तो आपको करना क्या है, ये हमारा पूरा सिंपल डेटा है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे कहीं भी क्लिक करना है, कंट्रोल ए प्रेस करके ये पूरा डेटा कर लेना है सिलेक्ट, custom view में जाना है, ठीक है, और यहाँ पे ऐड पे क्लिक करना है। ऐड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप कोई नेम दे दीजिए, मैंने दे दिया ऑल डेटा, सारा डेटा, ठीक है, ओके कर दिया। एक मैंने custom view में डेटा ऐड कर दिया है। अब मान लीजिए मुझे यहाँ पे ये आ, सारा डेटा नहीं देखना, मुझे आइटम की आईडी देखनी है, डेट नहीं देखनी, तो डेट को मैं कर दूंगा हाइड, हाइड कर दिया। आइटम का नेम देखना है और मुझे केवल सेल देखनी है, तो मैंने इनको कर दिया हाइड, ये मेरे को देखना है, ठीक है। अब ये चीज़ मेरे को बार-बार देखने की ज़रूरत पड़ती है, कभी पूरा डेटा, कभी ये इस तरह से, ये थोड़ा data, item ID, name and sale, तो मैंने कंट्रोल ए कर लिया। अब इसको custom view में हम ऐड कर देंगे। custom view पे मैंने किया क्लिक, यहाँ पे हम करेंगे ऐड पे क्लिक, यहाँ पे आप इसका नेम डाल दीजिए, मैंने डाल दिया इसका नेम व्यू।
वन, व्यू वन, ओके कर दिया, काम हो गया। अब देखिए यहाँ पे क्या होगा, अगर मैं custom view पे जाके ऑल डेटा पे क्लिक करके शो करूंगा तो ये मेरा पूरा डेटा आ गया। अगर मैं custom view पे जाके व्यू वन पे क्लिक करके शो करूंगा तो व्यू वन का जो डाटा था वो आ गया। इस तरह से आप अलग-अलग रिपोर्ट बना के custom view में ऐड कर सकते हो। और आप देखिए अभी मैं custom view पे क्लिक करता हूं, मैं ऑल डेटा पे चला जाता हूं, ये हम आ गए, ठीक है। मुझे क्या करना है, एक रिपोर्ट यहाँ पे बनानी है, आइटम नेम माउस और रीजन यहाँ पे साउथ। माउस का डेटा मुझे निकालना है साउथ रीजन से, ठीक है। और मुझे कॉलम कौन कौन से चाहिए, मुझे आईडी चाहिए, डेट नहीं चाहिए, डेट को मैंने हाइड कर दिया, अभी हाइड हो गया। और मेरे को ब्रांड भी नहीं चाहिए तो ये मैंने क्या कर दिया, हाइड कर दिया। बाकी का ये मेरे को डाटा चाहिए। अब मैं यहाँ पे फिल्टर लगा लूंगा, control shift L, control shift L. पहले हम यहाँ से माउस का डाटा कर लेंगे फिल्टर, सिलेक्ट ऑल से टिक हटाया, माउस पे टिक लगाया, ओके कर दिया, तो माउस का डाटा आ गया। अब रीजन भी हमें फिल्टर करना है, साउथ रीजन का हमें डाटा चाहिए, तो यहां से हम ले लेंगे साउथ, ले लिया, ओके कर दिया, तो ये माउस साउथ का डाटा आ गया, ठीक है ना, ये आ गया। अब हम करेंगे क्या, कंट्रोल ए प्रेस करेंगे कीबोर्ड से और custom view पे हम जाएंगे, यहाँ पे ऐड पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे इसका कोई भी नेम दे देंगे। तो मैंने यहाँ पे लिखा माउस साउथ, कोई भी नेम दे दीजिए आप, ओके कर दीजिए। अब यहाँ पे ये जो है डाटा हमने ऐड कर दिया है, ठीक है। अब देखिए custom view पे हम जाएंगे, ऑल डेटा पे क्लिक करके शो करेंगे तो ये मेरा पूरा डाटा है। और अगर मान लीजिए मुझे माउस साउथ की रिपोर्ट देखनी है तो हम custom view पे जाएंगे, माउस साउथ पे क्लिक करेंगे, शो पे क्लिक करेंगे तो ये लीजिए रिपोर्ट आपके सामने है। custom view पे जाएंगे, अगर आपको व्यू वन में जो डाटा हमने सेव किया था वो देखना है तो आप शो पे क्लिक कर दीजिए तो वो डाटा आ गया। इस तरह से आप सॉर्ट करके, फिल्टर करके, अलग-अलग तरह से रिपोर्ट बना के उनको custom view में ऐड कर लीजिए। इससे क्या होगा, अलग-अलग रिपोर्ट पे जाना बहुत आसान हो जाएगा, बार-बार आपको सॉर्ट नहीं करना पड़ेगा, बार-बार फिल्टर नहीं करना पड़ेगा, बार-बार रो कॉलम्स हाइड नहीं करने पड़ेंगे। तो ये बहुत काम की चीज़ है, इस तरह से आपको यूज करना है custom view, ठीक है। अगर यहाँ से ये हटाने तो सिंपल आप इनको डिलीट कर सकते हो, यहाँ से इस तरह से आ, आप कर लेना, मैंने एक ही डिलीट किया है, ठीक है। इसके बाद एक तीसरी जो ट्रिक है ना वो आप समझ लीजिए। मैं क्या करता हूँ, कंट्रोल एन प्रेस करता हूँ कीबोर्ड से, एक नई फाइल मैंने ले ली है, यहाँ पे मैंने बहुत सारी सीट्स ऐड कर ली हैं। अब यहाँ पे आपको पता होगा आप बहुत सारी सीट्स को एक साथ हाइड कर सकते हो। यहाँ पे मैंने क्लिक किया और फिर इसके बाद शिफ्ट के साथ मैंने यहाँ पे क्लिक किया, तीन मैंने सिलेक्ट कर दी। अगर मैं इनको हाइड करना चाहता हूँ तो मैं क्या करूंगा, राइट क्लिक करूंगा, हाइड पे क्लिक कर दूंगा तो सीट्स हाइड हो गई।
अनहाइड कैसे करेंगे आप? हाइड तो एक बार में हमने कर दी सारी सीट्स जो हमने सेलेक्ट की थी, बट अगर हमें अनहाइड करनी होंगी तो इस केस में एक एक करके हमें यहाँ से सीट जो है अनहाइड करनी होंगी। अनहाइड पे जाके फिर यहाँ से सीट सेलेक्ट करके ओके करेंगे, फिर दोबारा अनहाइड पे जाके यहाँ से इस तरह से अनहाइड करेंगे। ठीक है, custom view का यूज करके ना बहुत सारी सीट्स को एक ही बार में अनहाइड कर सकते हो। कैसे देखिए, मान लीजिए मुझे क्या करना है, सीट टू से लेके सीट सेवन तक सारी सीट्स एक ही बार में अनहाइड करनी है, एक ही बार में हाइड करनी है। तो सीट टू से लेके सीट सेवन तक किसी भी सीट पे आप जाइए, किसी भी सीट पे आप जाइए, मैं सीट टू पे गया, आप सीट थ्री पे जा सकते हो, सीट फोर पे जा सकते हो। ठीक है, सीट टू पे गया, सीट टू पे जाके किसी भी एक सेल पे क्लिक कर लीजिए, मैंने इस पे कर लिया ए वन सेल पे। व्यू टैब पे आपको जाना है, custom view पे आपको जाना है, यहाँ ऐड पे क्लिक करना है और यहाँ पे कोई भी नेम दे दीजिए, सो ऑल सीट्स नेम दे दीजिए, कोई भी name, show all seats, okay कर दिया, हो गया काम। अब आप सीट टू से लेके सीट सेवन तक, मैंने शिफ्ट की प्रेस कर रखी है, इन सभी को कर लिया सिलेक्ट, राइट क्लिक करके हाइड कर दिया, हो गई हाइड सारी एक ही बार में। अब मान लीजिए आपको ये सारी सीट एक ही बार में अनहाइड करनी हो तो सीधा आपको जाना होगा custom view पे। यहाँ पे आपने ये custom view ऐड कर रखा है, सो पे क्लिक कर दीजिए, मैजिक हो गया। तो ये थी तीन tips, उम्मीद करता हूं दोस्तों ये तीनों आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी और आपके बहुत काम भी आ सकती हैं। वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर कमेंट करते जरूर जाना। मिलता हूं अगले video में। Thank you दोस्तों, हैव अ नाइस डे, जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।